क्लियार स्पोटलास यंग स्कीन यानि गोरी नेखरी जवान तवच्छा सब को चाहिए होती है लेकिन आज की इस टाहिम पे ये सब करना इतने सारे ताम जाम स्कीन के साथ करना इंपोशिबल है तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो सिंपल स्टैप बताने जारे हूँ जिने अगर आप कर लेते हैं तो आपकी तवच्छा यंग बनेगी गोरी बनेगी चिटी बनेगी सारे स्पोर्स गायब हो जाएंगे ब्लैक हैट वाइट हैट ओपन पोर जितनी भी फेस है वो चमकना शुरू हो जाएगा खाना बहुत इंपोर्टेंट रोल अदा करता है हमारी स्किन के लिए लेकिन कई बार हम खाना अच्छे से खा नहीं पाते हैं उसके बावजूद भी अगर लड़कियों को अपनी स्किन पे ग्लो चाहिए ना बिना कुछ हैल दिखाए तो आज का हमारा जो फर्स्ट स्टैप है जो मोस्ट इंपोर्टेंट है स्किन के लिए वो है आपके रोम चिदर को साफ करना रोम चिदर को साफ करने के लिए आपको स्टीम लेना काफी जिरूरी है आप वीक में जैसे मैंने बताया दोनों ही स्टैप वीक में आप दो बार करे उनके अंदर जो कूड़ा करकट अक्सेस ओल होता जो बाक्टेरिया होता वो अपने आप बाहर आ जाता है तो स्टीम आपको कब तक लेनी है जब तक आपको महसूस हो कि आपकी स्किन से पसीना ऐसे टप टप करके पानी के अंदर गिरना शुरू ना हो जाए लगबग आपको पैक लगाएंगे उसका जो निखार होगा उसका जो रुजल्ट होगा वह बिलकुल देखने लायक होगा और एक ही बार का यह चैलेंज ले लेके चलिए चाहे आपकी कितनी भी स्कीन हो चुकी है कितने भी दांग दब've आपकी्की स्किन पे आ चुकी हैे एक ही बार में आ उसके बाद आपको पैक लगाना है तो स्टीम हमने दस मिनट तक ली है उसके बाद हमारा जो पैक है वो देखिए कितने कमाल का पैक बनने वाला है तो आप देख सकते हैं पैन के अंदर मैंने कुछ टुकड़े टुकड़े पीसीज डाले हैं किसी चीज के समझ गई है यह ओर और यह ऊक्करवकोषाenchय अग्ज है मटाविक बन RIGHT हैं Grindrin's gray जब की दाऊता है ऑर जब यह चिल्वार कोद करते हैं छुलक की बाद करते हैं जो फ्रूत हैं फ्रूत के मुका प्रूपले इंर चिल्कों ज्यादा सील्कों में ज्यादा पावर होती और ये आपकी skin को young बनाने के लिए आपकी skin से जो pigmentation है जो blemish है उसको light बनाने के लिए जैसे अब गर्मिया शुरू होने वाली है और हो चुकी है गर्मिया शुरू और sun tan आ जाता है उसको remove करने के लिए भी काफी अच्छा है आधा glass पानी छोड़ी छोटे टुकड़े आप को देख सकते हैं कि यह बिल्कुल soft बन चुकी है उसके बाद एक mixer jar आपको लेना है और उसके अंदर इसका एक पेस्ट बना लेना है अगर पेस्ट अच्छे से नहीं बन पा रहा है तो आप साथ की साथ इसमें कुछ पानी डाल सकते है जो filter वाला पानी होता है ना ताकि इस जाए मैं कि और साथ आ गए है से परफिर डार्क शर्कल सब्रेसक्रेया परिम आपको लगा सकते हैंनक पे रिंकल साथ चुकिया है तो आप इसे टो करने की बात रहे प्यों कि तो आ क्या करना है इस औरेंज प्योरी के अंदर से आपको i Each i amte निकाल लेना है उसके बाद आपको लेना है कच्चा दूद यानि बिना उबला हुआ दूद आपको इसके अंदर बड़े अच्छे से मिक्स कर देना है दूद हम इसले यूज कर रहे हैं क्योंकि जब हम वाइटमिन सी यानि ये ओरेंज लगाएंगे तो हलकी सी ड्राइनास जाती है मैंने फील किया है तो इसलिए दूद डालके हम इसको लगाएंगे उसके बाद आपको डेड़ चमच के करीब इसके अंदर चोकलेट पावडर डाल देना है मेरे पास पूरी पैकिंग है मैंने डेड़ चमच चोकलेट पावडर डाल दिया है चोकलेट पावडर के जो भी चोकलेट है उसको फिगला के भी आप इस पैक के अंदर डाल सकते हैं, आप इस पैक के अंदर कोफी पाउडर भी डाल सकते हैं, कोई प्रोब्लम निया, आप इस पैक के अंदर कोफी पाउडर भी डाल सकते हैं, ओके वो होना चाहिए, मतलब इनी का मिलता जुल्दा जाहे वह चोकलेट पाउडर है, चाहे हो कोज़ेश पाउडर है, चाहे हो कोको पाउडर है। अच्छे से मिक्स करना है। और यह पैक जैसा आपका बन जाएगा। अब हमने steam लेनी है ले ले रही है और skin हमारी बिल्कुल साफ हो चुकी है सारे pore clean हो चुकी है अब ये pack आपको मलते वे अपने skin पे लगाना है यार प्लीज मेरी आप सबसे request है कि इस pack को एक बार तो आप जरूर लगा के देखेगा क्योंकि ये इतना अच्छा है इतना कीजिए आपको result मिलेगा आपको 99% result मिलेगा तो मलते हुए आपको इसे यूज करना है अपने face पे आँखों के आसबास भी आप लगा लेंगे आप इसको कम से कम 20 मिनट के लिए रखेंगे और उसके बाद आप हलके गुन गुने पानी के साथ अपना चेहरा धो देंगे ज ना ही आपको कोई extra vitamin C cream लगाने की जरूत पड़ेगी तो इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा दो step week में दो बार आपको करने हैं दोनों ही कठे करने हैं श्याम के टाइम पर करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा जो हमारा pack बचा हुआ है उसे आप 3 दिन के लिए fridge के अंदर कोई है कोई है कोई के बाई